हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आप सभी का मेरी यूट्यूब चैनल पे तो फ्रेंट्स आज हम पुराने ब्लैंकेट का यूज़ करके बहुत ही प्यारी सी कुल्ट बनाने वाले हैं कलरफुल सी तो वीडियो आपको कभी पसंद आएगा वीडियो में अगर आपको वीडियो अ वीडियो nata कला मुझे कंठो करें करें को यूझ कंऊंगे तो पुराने ब्लैंकेट का यूझ अ करें कि यूझ करेंगे यह ब्लैंकेट जो है न बहुत ही पुराना ओर बिलकुल फ्रेंग और बिलकुल से जो जो उपरसे जो इसकी discussions अब आप दागे भी इसके दिख रहे हैं नीचे से तो काफी पुराना है विल्कुल घिसा पीटा सा ब्लैकेट है बीच में से फटा भी हुआ है मैं दिखाऊंगी आगे आपको बीच में से थोड़ा-थोड़ा फट गया है क्योंकि काफी पुराना है तो इसी का यूज करके आज हम बह कपड़ा आप ले लीजिए जैसे आप यह लागिंग का कपड़ा या टीशर्ट का कपड़ा भी यूज कर सकते हो लेकिन आज वाले वीडियो में यह फैब्रिक यूज करने वाले नहीं हूं मैं आपको दिखाऊंगी कभी वह वाले कपड़े से बना कर भी तो यह तीन किस कत लिए हैं सारे कीम करा का भी और एक पृंट कपड़ा है और एक यह आपको मेजर मेर्मिंट बता देती हूं 10 यह 2 1 10 पार दे Сп att SC7 को मैंने कट कर लिया तो यह उनको जोडु करते हैं ये देखिए इस तरह से हमने इनको जोटते जाना है ये देखो इस तरह से तो बनाने में काफी असान है और में बात ये है कि ये जो कुल्ट होती है ऐसी मार्किट में आप online सर्च कर सकते हो market का तो नहीं मुझे पता लेकिन online अगर आप सर्च करोगे तो आपको काफी costly मिल पच्चे सो तीन, हजार इतने की यह कुल्ट मिलती है तो हम घर पे भी बना सकते हैं बहुत ही अगर आपके पास कोई पुराने कपड़े हैं स्क्राइक फैबरिक पड़ा है तो उसका यूज़ करके आप घर पे बना सकते हैं या कई वार होते हैं हमारे पास कोई कपड़े की पड़े होते हैं जैसे की जैंट शर्ट बगारा का पीस हो कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं अपने जो जैसा भी आपके पास में कपड़ा हो तो इस तरह से सारे पीसी को मैं जोड़ के जितना भी मेरा ब्लैंकेट फिर्माया आपको फेला के दिखा दोंगी कि इतनी उसकी ल जोड़के तो जितने भी मुझे स्ट्रिप्स चाहिए वो सारी में पहले रेडी कर लेते हूं फिर आम इनको प्रेस भी करेंगे अगर हम प्रेस कर लेंगे ना तो हमारा जो भी प्रोजेक्ट हम बना रहे हैं कुल्ट बना रहे हैं तो बहुत ही बड़ी है वो फिनिशिंग के साथ आएगी तो जब भी आप सिलाइया लगा के इसको पटियों को रेडी कर लेंगे जितनी भी स्ट्रिप्स आपने रेडी करन पूरा हमने 10 by 10 के पीसेज कटके हैं अगर आपके पास कोई छोटे पीसेज है ना तो वो भी आप लगा सकते हो बहुत ही प्यारी बनेगी जब भी ये रेडी हो जाएगी तो देखिए सारे पीसेज जो है मैंने रेडी कर लिए हैं अब मैं इन पर पहले प्रेस कर लोगी ठ देखिए ये सारे पीसेज रेडी करके अब हमने कैसे ब्लैंकेट पे जोड़ना है वो भी मैं आपको बताती हूँ बहुत ही असान तरीका है इस तरीके से अगर आप जोड़ोगे तो कोई भी आपके कुल्ट में जोड नहीं आएगा और बहुत ही प्यारी सी आपके कि देखिए ये है ब्लैंकेट काफी बड़े साइस का देखो मैंने पूरा फूल साइज का बीच में से कट करलिया है डबल बैट का था तो मैं सिंगल बैट का बना रही हूं तो देखिए इस तरह से रखूँगी एक पीस फिर उपर से सिलाई लगा उपर से हमने शिलाया लगा लेनी है और बीच में पिंजल लगानी है तो देखेंस कि अग्ला प्रॉजी के देखें इस तरह रखेंगे और इस को इस सदीड को फोल्ड कर लेंगे दिखाते हां मशेचन पे आपको बहुत ही असान तरिक Link है तो देखिए पहले उपर वाली साइट पर एक सिलाई लगा लेते हैं इसको अटैज कर लेते हैं तो यहां पर आप बड़ा टांका करके भी सिलाई लगा सकते हो तो मुझे आदता है जो ऐसी सिलाई होती है कोई राफ न जिस पर बात में कोई पट्टी लगनी है कुछ तो वहां पर मैं बड़ा टांका करके ही हमेशा सिलाई लगा लेते हूं ताकि काम भी इसके साथ हमारा जल्दी हो जाता है तो इसलिए मैं थोड़ा सा बड़ा टांका क करके यह वली सिलाई जो है लगा लेते हूं आप देखिए दूसरा पीस हमने यह देखिए ऐसे उल्टा करके रखते हुए पूरा अच्छे से ब्राबर करके मिलाते हुए यहां से सिलाई के साथ और इस तरह से हमने इसको स्टिच करते जाना है तो वन वाई वन सारे पीसेस पूरा स्टिच कर लेना पूरा आगे तक स्टिच कर लें फिर लगाएंगे तो जो बिगनर है उनसे अच्छे से इस कपड़े का बोजो होगा जोल आ जाएगा उनसे तो इसलिए मैं बताती हूं इसी तरीके से बताती हूं ताकि कई सीखने बाले भी होते हैं तो उनको भी करोगे तो बिल्कुल भी आपके ब्लैंकेट में जोल नहीं आएगा तो प्राना ब्लैंकेट का आप जरूर यूज कीजिएगा ये बिंटर के लिए काफी अच्छा रहता है इसको आप बैट पे बिचाने के लिए काम भी ला सकते हो और उपर ओठने के लिए भी आप इसको कुल्ट को काम में ला सकते हो जैसे मजी आप इसको यूज में ला सकते हो आप फ्लोर पे भी बिचाने के लिए काम में ला सकते हो चोटे बच्छे फ्लोर पे बैटके खेल रहे हैं या धूप सेखने कहीं पे भी आप इसको यूज में ला सकते हो तो देखिए दो पीस जो ह नहीं आना चाहिए देख रहे हो ना बिल्कुल जोड नहीं है तो इस तरीके से अब तीसरी पटी को भी जोड लेंगे तो बास इसी तरह से बन वाइवान सावी पटियों को हम जोड लेंगे और पूरा जो जितना भी ब्लैंकेट की लंबाई है ना पूरा मैं इसको भर लेती हूँ फिर मैं आपको देखाती हूँ तो ना दूसरी साइड से यह देखें पहले मैं उस साइड से सिलाए लगा रहे थी ना तो इस साइड से भी आप लगा सकते हो बहुत ही इजी रहता है जैसे भी आपको सीधा आता हो ना, उस साइट से आप सी लाई लगा लेजिए, ये देखिए, इस तरह से पिन लगाते जाएंगे, और हाथ से सैट आपने जरूर करते जाना है, ताकि इसमें जोल ना आए, तो इस बात का आपने खुद ध्यान रखना है, अच्छे से, कोई भ कैसी ही आदत पढ़ेगी सफाई से काम करने की, कोई भी जोल बगएरा हमारी प्रोजेक्ट में ना आए, इसलिए हमने बहुत ही सापधानी से और बहुत ही अच्छे तरीके से इसको जोड़ना है, जैसे आप देख रहे हैं ना, मैं साथ-साथ में हाथ से सेट करते हुए, फिर अच्छे से सिलाई लगा रहे हुँ, ताकि मेरा जो यह प्रोजेक्ट है बिल्कुल बड़िये तरीके से बने, यह देखिए, कोई जोल आपको दिख रहा है ना, बिल्कुल ने ना, तो ऐसा ही आपका भी बनेगा, अगर आप बिल्कुल ध्यान से बनाओगे, तो इस वीडियो में जो है, थोड़ा अलग तरीके से मैं आपको बताऊंगी, वो भी आपको काभी असान रहेगा, तो फ्रेंट्स मेरी तो कोशिश ही होती है कि मैं आपको असान से आसान तरीका बताऊं, तो आप जरूर बताएगा, कि यह वाला तरीका आपको कैसा लगा, और अगर अच्छा लगा है, तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना अपने फ्रेंट्स में, ज्यादा से ज्यादा शेयर किजिएगा वीडियो को, और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना अब मैं साइड पे भी सिलाई लगा लेती हूँ और फिर जो एक्स्ट्रा है ना उसको हम कट कर लेंगे जो साइड है ना ये देखिए साइड पे भी हमने एक सिलाई लगा लेनी है कच्चा टांका बड़ा टांका करके ही हम सिलाई लगा लेंगे तो सिलाई साइड पर देख सकते हैं, आप मैंने लगा ली है, एक्स्टा फैब्रिक जो आपको दिख रहा है थोड़ा अनेक्विल, उसको मैं एक्विल कर लेती हूँ, कट कर लेती हूँ, यहां से यह देखिए, है न यह एक्स्टा, इसको मैं अभी कट कर लोगी, पूरा यह क्योंकि काफी पराना है, उसको यूज भी बहुत ज्यादा किया है, तो काफी टाइम से मैंने रखा हुआ था, फिर मैंने सोचा कि अभी इसका मैं यूज इस पिंटर में तो कार ही लोगी, और यह मैंने जो कुल्ट बनाई हो मेरे बहुत ही काम आएगी, और हमारा ब्ल कोई बात नहीं, जैसा मर्जी कलर हो, तो मेरे पास यह पड़ा था इस तरह का कलर, तो मैंने यह लगा लिया, आप चारो साइट से सिलाए लगा लोगी, क्योंकि पिन के साथ मैंने इसको फैप्रिक को अटेच कर लिया है, आप देख सकते हैं, बीच बीच में मैंने पिंस लगाई हैं, आप देखें, जो चारो साइट से जो यह नीचे वाला लाइनिंग वाला कपड़ा मैंने लगाया है, तो जो लाइनिंग होती है, वो मेरे पास पड़ी थी, तो मैंने उसका यूज किया है, आप कोई भी पुराना दोपट्टा पड़ा है, या कोई बेट कर लेंगे, आप देखें, यह तीनों कपड़े आपस में, जो नीचे वाला कपड़ा है वो भी आपस में अच्छे से जुट जाए, तो उसके लिए हमने क्या करना है, कुल्टिंग करनी है, तो कुल्टिंग आप देख सकते हैं, इस तरह से मैं बिल्कुल असान तरीके से सी सीधी सीधी तिरची तिरची लाइने लगा कर कुल्टिंग करोंगी, तो हमने देखी यह स्केल के साथ ना पहले अच्छे से लाइन लगा लेनी है, इस तरह से, ताकि हमारी कुल्टिंग जो है, बिल्कुल परफेक्ट तरीके से हो, तो पहले फ्लोर पे बिचा के, अब मैं साथ साथ में, लेकिन आपको अगर दिक्कत हो रही हो, तो आप क्या करना, फ्लोर पे पूरा इसको बिचा लेना पहले, फिर अच्छे से यह देखे, इस तरह से फैला के पहले निशान लगा लिजीगा, फिर आप इस पे कुल्टिंग कीजीगा, तो एक बात मैं आपको और बता देती हूँ, क्योंकि आप पुछते हो, कि इसमें निडर कौन सी लगी है, तो फ्रेंट्स निडर जो है, 18 नंबर की ही मैंने लगाई है, और जो भी आपकी मशीन है, सिंपल मशीन जैसी भी है, मेरी भी सिंपल मशीन ही है, अम्बरेला जो होती है, लेकिन मैं मोटर के स साथ ही इसको चलाती हूँ, तो सिंपल जो स्विंग मशीन होती है, उसके साथ ही बहुत ही इजीली जो है, आपका क्विल्ट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ज्यादा मोटर नहीं है, जो ब्लैंकेट था मैंने आपको दिखाया, बिलकुल घिसा पड़ा था, य तो इस तरहसे पूरा मैं पहली सिलाईया लगा लेती हूँ और सिलाई लगाते वगत एक बात का अमने कोणिंग करते वगत दियान रखना है, तो आप सकते हैं, जिस तरह से मुण करते जा रही हूं इस तरह से आप सेट करते जा पर आपने सिलाई लगानी है, नहीं तो ऐसे सिलाई लगाते जाएंगे और कप्ड़े को सीधा नहीं करेंगे तो भैं फिर तो जोड़ आएगा है ना पिर तो जोड़ आना ही है तो साथ साथ में हमने ये नहीं कि बस एक बार सिलाई लगाने लगे बस सीधे चलो लगते जाए लगते जाए और जहां से मरजी कपड़ा खिजाब आ गया या जोल आ गया तो वो बिलकुल बेकार लगेगा तो इसलिए जब भी आपने कुल्ट बनानी है तो बिलकुल ध्यान से और बिलकुल आराम से आपने अच्छे से कपड़े को सेट करते हुए ही कुल्टिंग करनी है तो आप देख सकते हैं कि मैं किस तरह से करें हूँ इस तरह से आप भी कर सकते हैं तो कुल्टिंग करके फिर आपको दिखाते हूँ को तो देखे कुल्टिम मने कर ली है यहां से हम बैसे धैसा ही रहने दिया अगर आप लगाना चाहों तो इस तरह से भूगा सकते हैं लेकिन वैंने तरचे पंडिल मी लाहा हैं तो देखे way कपड़ा में कोई जोल नहीं आया आप て नहीं आ करले तो देखिए सिलाईया हमने लगा ली है कुल्टिंग हमने कर ली है आप इसके चारों साइट पे हमने बॉर्डर लगाना है यह देखिए इस तरह से भी आप सिलाईया लगा सकते हो लेकिन मैंने नहीं लगाई फिर ऐसे रहने दिया इसको अब इमें इस पे बॉर्डर तो फ्रेंट्स अगर आपके पास कोई पुराने कपड़े पड़े हैं या कोई बैट शेट पड़ी है उसका भी आप योज कर सकते हो जैसे भी मर्जी आपके पास कपड़े हैं कोई इश्यू नहीं है आपके पास कोई गरम कपड़े हैं या कॉटन के हैं कोई भी आप करते हुए और पटी जो है ना आपने बहुत ही finishing के साथ लगाने है आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया तरीके से हम पटी को लगाएंगे क्योंकि जो यह पटी होती है ना चारो साइट पे बौडर होता है इस ही के साथ जो है लुक बहुत बढ़िया आता है अगर इसको ह कि जब भी आपने यह पट्टी लगाना है तो इसको बहुत ही फिनिशिंग के साथ लगाएगा ताकि आपके प्रोजेक्ट में आपकी कुल्ट में चार चांद लग जाएं और देखने में बहुत ही सुन्दर लगे तो इसी तरह से चारो साइट पे पट्टी में लगाके फिर आपको दिखाते हूं तो देखो बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमने यह पट्टी एक साइट पे लगा ली है अब तीनों साइट पे जो बची है उन पे भी पट्टी लगाके फिर मैं आपको दिखाती हूं तो फ्रेंड्स पट्टी मैंने लगा ली है देख सकते हैं आप ब जरूर बताईएगा और आप भी जरूर ट्राई कीजेगा और फ्रेंट्स अगर आप और भी कुछ सीखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट जरूर कीजेगा कोई भी आपकी क्वेस्चन हो तो आप कमेंट बाक्स में लिख सकते हैं तो देखिए बहुत ही प्यारी हमारी कुल्ट बनके रेडी हो गई और हमारा पुराना जो घीसा पिटा ब्लैंकेट था बोगी हमारा काम आ गया उसको हमने एकदम से बड़ी ऐसे नया सा लुक दे लिया तो यह देखो बहुत ही प्यारी बन गई है बैक साइड से भी देख लूँ मैं दिखा देती हूं आपको कोई इसम से अगर आपके बास में काम कपड़ा है जोड बगैरा डालके आप बैक साइड पे लगा दीजीगा बहुत ही प्यारा इसका लुक आया है तो आज के वीडियो में वासितना ही मिलते हूं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए आइडिया के साथ आप थिकनेस भी इसकी देख सक कि ह मैं आपके जाए वीड़Úर खालती है रीज झाता में किसी नएक में किसी आपदाए चाहर आपके ल bullyकता में कका झापके शोन साथ इसकी जास किसी थे आपके आपके पासमी एग उर कृटने हैं किसी है